प्सक्राइब केजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दिजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हेलो दोस्तो मैं हूँ आपका मेटिकल दोस्त और मेरे इस मेटिकल दोस्त चैनल में आप सब लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है दोस्तो आज हम इस वीडियो में एक ऐसे super antibiotic के बारे में बात करेंगे हम बताएंगे इसके धेर सारे फायदे के बारे में इसके composition के बारे में और इसकी price क्या होती है और इसके dose क्या है और इसके side effect क्या है और ये किस company द्वारा बनाये जाता है तो दोस्तों बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में सुरू से अंत तक और इस वीडियो का फायदा उठा है साथी दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज एक लाइक कर दें आपका एक लाइक हमारे confident को 10 गुना बढ़ा देता है इसी तरह के और भी अच्छी वीडियो दुबारा बनाने के लिए तो दोस्तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें तो चलिए दोस्तो ज्यादे शमय ना गवाते हुए वीडियो शुरू करते हैं जैसे कि दोस्तो आपको screen पे एक strip दिख रहा है जो कि taxim az100 यह tablet है और दोस्तो यह alkem libertries related company द्वारे इस product को market में बेचा जाता है बात करें दोस्तो इसके composition की तो दोस्तो इसमें 2 salt मिला हुआ है और दोनों salt एंटिबाइटिक हैं जैसे कि civic gym इसमे 100 mg मिला हुआ है और azithromycin 125 mg मिला हुआ है अगर दोस्तो आप taxim 100 प्लेन लेते हैं तो सिर्फ आपको civic gym देखने को मिलता है लेकिन दोस्तो इसमें taxim az100 है यानि कि इसमें azithromycin 125 mg मिला हुआ है बात करें दोस्तो इस taxim az100 की price की तो यह आपको 193 रूपे में पढ़ता है लेकिन दोस्तो यह taxim az100 फिलाल अभी market में क्योंकि इसे government के द्वारा ban कर दिया गया है क्योंकि दोस्तो इसमें दोनों जो salt डाले गया है दोनों एक powerful salt होते हैं जो कि अगर किसी व्यक्ति को लंबे time तक हम चला दें तो उस व्यक्ति का body एक आदी हो जाता है एक heavy salt की तो इसलिए government द्वारा इसे ban कर दिया गया है और यह आपको market में नहीं मिलेगा तो दोस्तो बात करें इस taxim agent 100 के फायदे की तो दोस्तो यह एक बेहतरीन salt है बेहतरीन दवा है जो कि antibacterial infection को cure करने के काम आता है दोस्तो अगर किसी बच्चे को दोस्तो यह taxim agent 100 है जो कि खास्तोर से बच्चों के लिए बना गया है जिसको हम 5 में जिसको हम 4 साल से उपर और 10 साल तक के बच्चों में इसे दे सकते हैं 4 साल से उपर के बच्चों में यह चलता है तो दोस्तो यह एक बेहतरीन tablet है जो कि टाइफाइट फीवर में काफी अच्छा काम करता है अगर दोस्तो किसी बच्चे को टाइफाइट फीवर है और उसे बार बार फीवर परशान कर रहा है जो कि जल्दी छोड़ नहीं रहा है और आपने तरह तरह के एंटिबाइटिक दे दिये हैं तरह तरह के injection लगवा दि लेकिन उसका टाइफाइट के ओर नहीं हो रहा है तो उन कंडिशन में दोस्तो इस टैक्सिम एजेट का रिजल्ट काफी अच्छा मिलता है दोस्तो मात्र 21 दिन के अंदर ये कितनी भी ज्यादा टाइफाइट हो उसे दूर करने में मदद करता है और बच्चों को फीवर से काफी अच्छा काम करता है या फिर नार्मल फीवर हो उसमें भी इस एंटिबाइटिक को हम दे सकते हैं साथी दोस्तो ये नीमोनिया में भी काफी अच्छा काम करता है और नार्मल खासी हो जैसे कि सूखी खासी की सिकायत हो जिसमें बच्चा एक एक दो-दो मिनट तक फोडे फुनसी हो या कोई घाव हो या कान बह रहा है तो उन कंडिशन में इस एंटिबाटिक के देने से उनके कान में फोडे फुनसी या कान का भाना ठीक हो जाता है साथी दोस्तों अगर बच्चों की स्कीन पे किसी तरह के इंफेक्शन हो जाता है या फोडे फुनसी निक के छहत्म्करता हे जाता है साथ ही दोस्तों गले में सूजन है उसे भी खत्म करता है साथ ही दोस्तों अगर किसी बचों को टॉंसिल की समझ्या है यानि कि उसकी टॉंसिल बढ़ गई जिससे उसे खाने पीने में काफी तकलीफ हो रहा है और टॉंसिल बढ़ने के उसे खासी आ रहा है साथ में फीवर भी बना रहा है तो उन तरह के बच्चों में भी इस टैक्सिम जे जड़ हंड्रेड को दिया जाता है तो यह टॉंसिल के सुजन को मात दो से तीन दिन हैं अंदर खत्म कर देता हैं आधि यानि कि दोस्तो इस तरह कि इसके फायदे होते हैं जो कि इसमें दो एंटिबाइटिक है और दोनों बहुत ही पावरफुल एंटिबाइटिक है और मरीज को काफी इससे जल्दी रहात मिल जाता था लेकिन अभी दोस्तो यह एंटिबाइटिक बंद हो गया है मार्केट में न BioGen Flux Plus के नाम से आता है, बहुत से Markets में Cifo Leg O 100 आता है, यानि कि उसमें Cifixim of Fluxacin 2 साल्ट होते हैं, तो दोस्तों बात करें इसके डोज की तो डोज इसका है मैंने बताये कि 4 साल से उपर और 10-12 साल के बच्चों में इसे दिया जाता है तो अगर माले जी की 5-6 साल का बच्चा है तो उसे हम एक-एक गोली सुबस साम खाना खाने के बाद इसे दे सकते हैं बात करें दोस्तों इसके side effect की तो दोस्तों इसमें 2 साल्ट मिला हुआ है अगर इन दोनों साल्ट से आपके बच्चे को allergy है तो उन condition में इसे ना दें और इसका जो side effect होता है जो दोस्तों की इसके लेने से पेट का खराब हो जाना या conspation यानि की कबजियत की शिकायत होना या पेट में बहुँ जाद ग्यास बनना या उल्टी जैसा होना या चक्कर आना या allergy की शिकायत होना या ददोरे वगेरा उबाराना तो इस तरह के common side effect होते हैं जोगी सब इस बच्चों को नहीं होता तो यह था दोस्तो taxim, azad 100 tablet के बारे में सब कुछ और दोस्तो यह azad 100 में है तो यह dispersible है यानि कि इसे पाने में भी हम घोल कर इसे बच्चों को पिला सकते हैं तो यह था दोस्तो taxim, azad 100 tablet के बारे में सब कुछ उमीद करता हूंकि वीडियो आपको काफी अच्चा लगा होगा तो प्लीज इसे लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादर से ज़्यादर शेयर करें वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद